अंटी पीसी साना छित्र के परसामा गाउं में करंट लगने से दो इवक जखमी हो गए जिसे आनन फानन में ग्रामिनों द्वारा इलाज के लिए अनुमंडली एस्पताल बाढ लाया गया जहां दोनों का इलाज चल रहा है घटना के संदर्ण में बताया जाता है कि ट्रांसफार्मर से चिंगारी निकल रही थी जिसे ठीक करने के लिए इवक ने बिजली इभाग से शट डाउन लेकर ट्रांसफार्मर पर चड़ कर काम कर रहा था इसके बावजुद अचानक उसमें लाइन आ गई जिसके बाद दोनों इवक जखमी होकर नीचे गिर गए और बेहोश हो गए वही ग्रामिनों का आरोप है कि बिजली इभाग गवारा सौट डाउन लेने के बाद भी लाइन कैसे आ गया यह तो जाश कविसय है वही ग्रामिन सीधा-सीधा बिजली इभाग पर लापरवाही का आरोप लगा रहे हैं फिलाज जखमी दोनों इभाग खत्रे से बाहर हैं